एक बार आप फिर से देखेंगे किसान अंदोलन फिर से चल्चा में बन चुका है और अब आप सुन रहे हैं दिल्ली के आसपास किस तरह से किसान अंदोलन कर रहे हैं तो यह नहीं कहिए कि नया कोई काम है हमारे किसान बहुत पहले से संगर्स करते रहे हैं आप लोग सुनते रहते होंगे मोपला किसान अंदोलन मैं 1836 चंवन की बात कर रहा हूं नील विद्रोग 1869 की बात कर रहा हूं पावना दक्कन उब्द्रव पंजाब में आपने देखा है चंपारन देखा है खेडा देखा है आब आद एक आंदोलन तो चलिए आज हम कुछ आंदोलनों पर इसी पर नजर डार लेते हैं और याद रखिए क्या रहेगा कि इससे कुष्टेंस डारेक्ट बन जाएगा आप से लिखने के लिए मुक परीक्षा में भी कुष्टें के कारण किसानों का संपूर देश में आंदोलन जा रही है हाली में किसानों ने दिल्ली में इन किर्सी यदीनियमों के विरुद पिदर्शन किया है उपने वेसी भारत में भी कई बार किसानों ने अपनी मान के कारण आंदोलन किये हैं एक बात और याद रखिए आप ते अब हमारे देश के कुछ हैं आपके ये लोग इनका सुसरंड करते हैं और मैं हमें साथ से बोला है आप लोगों की कि 1947 में हर किसी को आजादी नहीं मिली एक तरह से आजादी की पर उसे शुरू हो चुपी थी दबे कुछले जो भी लोग थे उन्हें आजादी मिलनी शु को लाए गया है और इन अधीनेमों की फल्सुरू किसानों के गुस्ता संपूर्ट देश में प्रिदर्शन के रूम में सामने आए किसान ना सरिफ देश का अन्यदाता है बलकि भारत की स्वाधीनता आंदोलने में जिन लोगों ने सीस इस्तर पर अपनी उपस्तिती दरज कराई है उनमें किसानों का भी अहम योगदान है आधुनी भारत भारती इतियास में ऐसे कव यही आउसर आये हैं जब किसानों ने अपने बिभिन समय पर आंदोलन के द्वारा आपनी मांगों को सरकार की समझ रखा है एक बात और आपको बता हूँ किरसी का योगदान आप समझते हैं किरसी पर कितनी जन संक्या निरुवर रहती है कई जाज्यों में आपको देखने को मिलेगा 80% जन संक्या किरसी चेत्व पर निरुवर रहती है आप समझ सकते हैं कर समझ रहे हैं आपको और याद रखिए मुझे लगता है कि किसानों की बाते हैं तो सुना जाना चाहिए क्योंकि किसान हमारे अन्नदाता नहीं बहुत कुछ एक तरह से मदद करते हैं लॉकडाउन के ताइम आपने देखा है अर्दविस्ता किस तरह से गरी हुई है अगर उसमें कुछ राहत दी है तो हमारे क्रिसी किसानों ने दी अप किसानों का एक समय अपकी ठाली में जो रोटी है उसके बारे में एक समय के लिए सोची आप लोग ये किसान अगर फसल ना होगा हैं तो वो रोटी कहा से आईगी डि़िए क्या अखाएंगी आप लोग और लॉकडाउन के टाइम आपने देखा है आबा जाही परिवान सब कुछ ठपता तो उस देश के बारे में आप लोग अंदाजा लगाईए जहां खेती ना होती हो जहां किसान काम नहीं करते हो तो उनकी क्या आहलत रही हुगी समझ रहे हैं आप लोग अब बात करते हैं आधुनीक भारत में किसान अंदुलन तो सबसे पहले आप देखेंगे नील अंदुलन इस अंदुलन अप आरम बंगाल के गोविंदपूर गाउं में 1869 को आरम हुआ था बंगाल के किसान अपने केतों में चाबल की केती करना चाहत परन्तु उन्हें यूरोपिय नील की खेती के लिए विवस कर दिया गया है यह नील आंदुलन इसलिए हुआ था 1869 में डेट भी याद रखी है क्योंकि प्रिलेम्स में बन जाएगा वंडे एक्जाम में तो डारेक्ट वन लाइनर में कुश्चन्स पूंच लेता है यहां तो इसी की आरहा ने यह न्दूलन हुआ था इस स्थानी नेता किसानों विद्रों कर दिया और इस आंदोलन में हине यह नईकरो के इस आंदोलन का बर्डन दीन बंदू मित ने अपने नाटक नील दर्बन में किया है तो ये कहानी है आपकी नील आंदोलन की नील किसान आंदोलन की और याद रखी इससे जुड़े हुए निताओं को भी आपको याद रखना है क्योंकि इनसे भी डारेक्ट कुश्चन्स पूच लेगा फिर दूसरा है आपका पावना बिदू पवाना बिदू ये आंदोलन 1836 में जमी द्वारों द्वारा किये किसानों के सोशन के विरोध आरंगवा था और इसमें किसानों ने पावना जिले की यूसुग्ध साही दिरोधी बाकिम चंद चटर जी और द्वार का नात गांगोली जैसे नेताओं ने इसका समर्तन भी किया था ठीक है फिर आप देखेंगे दक्कन का बिदूरों किर्सा का अंदोलन मात उत्तर भारत में ही सीमेत नहीं रहे बलकि यह देखने को मिलेगा दच्छन में भी फै और अमेरिका में नागरिक योदि की यानि की जो भी वहां एक तरह सी योद चल दा था उसकी समाप्ती के समय बढ़ाए गये कर जब योद समाप्ती के उपरांद भी कम नहीं किये गये तब किसानों का गुस्था बढ़ा है इसी समय आप देखेंगे दिसंबर सन 1884 में एक स और इसमें महाजन सावुकार की दुखान से सामान करीतना उनके गहर काम करना और उनके खेतों में काम करने के करने सी किसानों ने इंकार कर दिया इस सांधैन के लिए स सरकार ने दक्क milliards सख राहत अधिनियम द्वारा किसानों को सावुकार के बेरत सरक्षंट यह तब यह आ जब भी उनके घर में कोई फंक्सन है यानि कि इप्तिवार है, साधी है तब वो उनसे रिड़ लेते हैं और फसल के लिए वी एक तरह से वी जो भी है खात पानी उसके लिए टरह से रिड़ इनी लोगों से लेते हैं इनसे लेते हैं, तो एक पहली तो मनमानी प्याँदर लेते हैं फर क्या करते हैं लोग ? इन्ने फसल किसानों को इनही है को देनी पड़ती है इसी पिरतीक पर इतवर से रिड़ देते हैं अगर आप लोग कि कितना भी सच्ता हम खरीदें आपको फसल मुझे ही बेंचनी पड़ेगी मुझे ही देनी पड़ेगी तो ये भी सोसण का जरिया ही है क्योंकि दूसरा अगर 20 रोपया किलो दे रहा है अगर ये 15 रोपया किलो भी ले रहे हैं तो हमें इनी को बेंचना पड़ता है और मैं इसलिए बोलना हूँ कि अधिकतर किसानों की यही आलत है मैंने भी देखा है इन किसानों की आलत हूँ पर आप देखें कि चंपारन किसान बिंद्रो यहां दोलन नित्तिन कटिया पड़ाली के बिरोध में बिहार के चंपारन नामकिस्थान पस्तूर हुआ था इस पड़िती में चंपारन के किसानों ने अंग्रेज बागार मालिकों ने एक अनुबंद करा लिया था जिसके अंतर के किसानों को जमीन कि तीन बीस बेक हिस्से पर नेल की खेदी करना अनिवाल था और अभी जो एक तरह से कॉंटेक्ट फार्मिंग की बात किजराई यही प्रोब्लम देखने को मिल सकती हमें कि आंगे इस तरह से भी जो भी कॉंटेक्टर होंगी वो इस तरह से भी इनको सोसंट कर सकते हैं सदाप्दी के अंत में रसायने के रंगों की खोज और उनके पिचलाने से नील कप के बाजार समाथ हो गए और परन्तु बागान मालिकों को ने नील की खेती बंद कराने के लिए किसान से अवयत बसूली किया इस आंदोलन में इस्थानी नेता ने गांदी जी को अमंतित किया और गांदी जी के आने के बाद इस आंदोलन राष्टी इस तरफ पर चर्चा का बजशाय बन गया को साथ करने के लिए एक आयो का गठन भी किया जिसमें गांदी जी भी सदस्त बनाया गया और बागान मालिक अवैद बसूली का 25 पितिसत बापस करने में परविवस हो गये फिर आप सुनते हैं मोपला किसान विद्रो यह किसान विद्रो जमीर दारों की बिरूद था चोकि मोपला किसान मुसलिम समदाय से थे तथा जमीदार हिंदू समदाय से संबंदी थे तथा उपनेवेशी सरकात वारा इस आंदोलन को संपधाय करंग देने का प्रयास किया प्यारम में विद्रो अंग्रेज हुकूमत की खिलाप था, मातमा गांधी सौकत अली मौलाना अबुल कलामाजाज जैसे निताओं का सहीव इस आंदोलन के मुंक निता की रूम में अली मुसलियार थे, यह आंदोलन असहीव वत्तता खिलापत, आंदोलन की समकाली था, इस ब भारत माता की जै कहना है, लगा दीजे, आपको अपने धरम को मानना है, लगा लीजे, जो भी करना है, कर लीजे, क्योंकि यह नेता चाहते हैं, कि आप हिंदू मुसलिम मंदिर मर्चित, यह मुद्दे बने रहें, और देश को पीछे छोड़ते जाए, आप लोगों का सौ पसंड होता रहे, इन्हें अपनी रोटियां सेहकने से मतलब है, मैं कई ऐसे मुसलिम नेताओं को भी जानता हूं, जो अपना घर भर लिये, लेकिन अपने समाज को नहीं देख पाए, मैं ऐसे कई जंजाती नेताओं को जानता हूं, कई समोहों के नेताओं को जानता है, ज इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मिल जुलके रहें, किसानों में ना तो आपको देखने को मिलेगा, हज जाती का लोग मिलेगा, पर चाहे आपका मुसलिम हो, किसी भी जाती का हिंदू, धरम से, सिक्ष बहुत, जिस से भी हो, यही हमारी एक तरह से पहिचान है, देश में भीवित लाएं ना, और हम ना इनकी बातों में फसेंतों, तो इसलिए सब लोग मिल जुलके रहें, लोगडाउन में आप लोगों ने देख भी लिया है, कोई नेता आपकी मदद के लिए नहीं आए, मैं कई ऐसे उधारन बता सकता हूं, जिन में मुसलिमों ने हिंदू की मदद कि निचली जाती ने उपर लोगों की मदद किये, उपरी लोगों ने निचली जाती की मदद की हुए, तो आप मत इन नेताओं के भड़कावे में आईए, आपके लिए सबसे बड़ा मुझे लगता है कि अपनी इंसानियत धर्म है, अपना करम धर्म है, यही मानना चलिए, इससे जाना मैं भी कुछ नहीं मोल सकता हूँ, फिर आता है आपका खेडा सत्य में, यह आंदोलन 1918 में खेडा गुजरात में आरम हुआ था, जब सरकार फसल वरवाद होनी की उपरान पी कर बसूल रही थी, इस आंदोलन का नेतित गांदी जी और सरदार बल्लबभाई उत्तर पिदेश में किसान अंदोलन, तो हम रूल लीक की कारकरताओं के प्रयास्ट अतर मदर मुगलन मालवी एक देशा निदेश के पैडाम सरूर, फरवरी शन 1918 में उत्तर पिदेश में किसान सभा का अगठन किया गया, उस सन 1919 में अंतिन दिनों में किसानों का संगठ इस संगठन को जबाला नहरू जी नहीं नेतिक समर्थन दिया, उत्तर पिदेश के हर्दोई बहराईज, सीतापुर जिले में लगान में विर्दी, एवं उपच की रूम में लगान बसूली को लेकर, अवद की किसानों ने एक का आंदोलन नामक आंदोलन चिलाया, एक बा करते रहते हैं, ठीक है, बार्दोली सत्यागे की बात करें, तो यह अंदोलन भी लगान में वड़ोत्री के कारण हुआ था, यह सूरत के बार्दोली में 1928 की बात है, इसमें सरदार बल्लभाई पटेल एक कुसल नेता के रूम में है, और इसमें उन्होंने लगान का वहिस का भी प्रियोग किया इसमें, फिर आप देखें कि तिभागा अंदोलन, किसान अंदोलन में सन 1940 में बंगाल का तिभागा अंदोलन सरवादिक सरसकत अंदोलन था, जिसमें किसानों ने फिलाइड कमिशन की सिफारिश के रूम लगान की तर घटा कर एकत्याई करने के फिर आप सुनते हैं तेलंगाना का अंदोलन, इस समय तेलंगाना हिदरावाद रियासत कांग था, और यह है 1946 हिदरावाद की नजाम की नीतियों के विरुदिक कमिनेश्ट पाइटी द्वारा अरम किया गया था, और आपको देखने को मिलेगा यह विद्धरो हिंसात्मक ह हो गया था, और 1951 तक किसी ना किसी रूम में चल दा रहा, फिर आप देखें कि किसान अंदोलन की महत की, तो मैं आप लोगों से इतना ही कहूंगा कि कुछ अंदोलन को आप लोग याद रखिए, किस कारण हुए उसे भी याद रखिए, कब हुए उसे भी याद रखिए, और इन से जोड़े निताओं को याद रखिए, जब भी लिकित परिच्चा में कुछ चंस आए, या आपका प्रिजिंस में कुछ चंस आए, तो आप सॉल करने की या लिकित कर, मैं आप लिखने की लायक बन जाएंगे, ठीक है, अगर किसानों के अंदोलन की इतिहास की बा आप को बताना हो तो आपके पास हैक्ट या पॉइंट की कमी रहेगी, आप समझए अगर महलाओं की स्थिति की बारे में आप लोगों को लिखना है, तो मुझे दी लगता है कि आप की पास पॉइंट कमी रहेगी, material की, अगर आप महलाओं की स्थिति को समझते हैं तो, अब आप सिविल सर्विस की पोर बढ़ रहे हैं, सिविल सर्वेंट वनने जा रहे हैं, आप कोई कौंस्टेबल नहीं वनना है आपको, कि आप से कह दिया कि बाहां ये डंडा, जाए डंडे बरसाइए, तो आप जाके बरसाने लगे, यहां आपको अपनी सोच रखनी होगी, ना कि किसी और की सोच पर चलना होगा, ठीक है? अगर हम बात करें किसानों के आंदोलन के मत की, काई बार किसान आंदोलों ने राष्टी आंदोलन की सूनेता को भरा है, उधारन के लिए आप देख सकते हैं कि 1857 के विद्रों से, 1885 में कांगरेश की स्थाफना कर तक नील पवान बिद्रों और दक्कन बिद्रों हुए हैं, किसान आंदोलों ने महत्मा गांदी सर्दार पटल और राजिन परसाथ जैसे निताओं को जन नेता करता कि रोम में स्थाफित किया है, आप समझें, 1915 से पहले गांदी जी को कौन जानता था, उन चंपारन से पहले गां तो जेपी आंदोलन ने बहुत कुछ दिया है, लेकिन जेपी आंदोलन से कई नेता उबर के आए हुए है, विहार की अधिकतर नेताओं को आज आप दोद देखते हैं, जेपी आंदोलन की एक तरह से उत्पन हुए हैं, उसी समय से ओगे हुए हैं, इन्होंने सुतंता जमीदारी का विनास, इन आंदोलनों ने किसान तता अन लोगों को उपनेवेसिक सासन के परोद पेरेत किया हैं, लाक में आप कह सकते हैं कि उपनेवेसि सासन के दोरान भी कई बार किसानों ने अपनी मांगों के लिए आंदोलन किया हैं, परन्तु सतंता के बाद किसानों कर नाम पर होने वाले आंदोलन या उसकी आंदोलन हुए बेहिंसाक और राजनीती से ज्यादा प्ले रहे थे इस समय भारत में भारत की लोगों दो आक के द्वाने चुनी की हुई सरकार वह ओपनेवेसिक सोचल फिविट्टी से हटकर अता किसानों समस्याओं का सीखने बार कर रहे हैं कम से कम कहीं अपनी अब बात को रखने हैं तो उसमें बात में भजन तो होना चाहिए अब बेवकूगों की तरह आप मत करिए कि आपने मोबाइल उठाए आपके हाथ में सोसल मीडिया तो लिए आपने Facebook, WhatsApp आपने एक पोश्ट दाल दी उसमें कितने सच्चाई ह कितना बजन हैं कितने तरक हैं उसके सच्चाई में उसका दूसरा पक्ष कितना मजबूत है यह भी तो आपको देखना चाहिए और आप तैयारी कर रहे हैं तो मुझे लगता है विसी स्तौर पर आपको याद रखना चाहिए आप देखते हैं कि एक आंसर लिखने के लिए माल लीजे कि आरक्षन के मुद्धे पर आपके questions आता है लिखने के लिए तो उसमें आप लोग क्या करते हैं पहले आरक्षन के बारे में कुछ दो पॉइंट लिख देते हैं फिर आप नीचे जाते हैं उसके पक्ष में भी कुछ कहते हैं फिर उसके विपक्ष में कुछ कह ना कि दूसरे इस तरह के तरह की उनोंने, आपने देखा होगा कि उनने एक जगए सा दूसरी जगए भेजा, आपने भी एंगे सेर पर क्लिक किया बढ़ा दिया, बिना कुछ सच्चा ही जाने. ठीक है और किसान हो फिर इसे हमारे चात हूँ या फिर हमारे कोई भी हो इस तरह के महलाओ की स्थिती की बात के लिए महला अंडोलन हो गया तो इसका सपोर्ट आपको हमेशा करना चाहिए मुझे लगता है खिसान अगर अपने लटागी लड़ा है तो उसमें बTYसा लेना चाहिए चात अगर अपनी यही रहा है तो उस पर भी बTYसाड़ के हमें सहीव करना चाहिए क्योंकि यही लोग हमारे डेस का भवरिस हैं एक तरशी ठीक है चलिए मिलते रहेंगे अब लोग पढ़ते रहें